Hello friends, very welcome to our channel. आज हम आपके लिए वेज कटलेट्स लेके आए हैं, जो कि इंडियन कॉफ़ी हाउस के बहुत ही फ़ेमस हैं। बिल्कुल वैसा ही हम लेके आए हैं। यहाँ पे उसके लिए मैंने दो ब्रेड और दो रस्क या टोस्ट लिए हैं। उसको मैंने मिक्सी में पीस लिया है मतलब ब्रेड क्रम्स बना लिए हैं। यहाँ पे मैंने बॉईल आलू लिए हैं, उसको मैश कर लिया है। उसके बाद हमको स्लरी बनानी है तो यहाँ पे मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है। कॉर्नफ्लोर या मैदा आप कुछ भी ले सकते हैं इन दोनों में से। और इसकी इतनी पतली हमको स्लरी बनानी है। अब हम एक पैन लेते हैं, उसमें मैंने यहाँ पे ऑयल डाला है। उसके बाद हम इसमें प्याज सौते करेंगे। हमको प्याज को बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है फ्रेंड्स, हल्का सा सौते करना है, इस बात का ध्यान रखिए। हमको प्याज, उसके साथ में यहाँ पे मैंने हरी मिर्च डाली है और हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। और अब इसके बाद मैं यहाँ पे गाजर बारीक कटी हुई, उसके साथ ही गाजर के साथ मैं यहाँ पे चुकंदर डाल रही हूँ, वो भी बारीक कटा हुआ डाल रही हूँ। ये थोड़ा सा यदि मीठा हो तो थोड़ा कम ही डालें इसको, हमको सिर्फ इसको कलर के लिए चाहिए। और साथ ही मैंने मीठी नीम और नमक डाला है इसमें। मीठी नीम का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है फ्रेंड्स, तो हमको मीठी नीम इसमें ज़रूर ऐड करनी है। इसके बाद हम इसको कुछ देर के लिए ढक देंगे। ढकने के बाद आप देखेंगे कि इसका कलर और जो हमारे ये चुकंदर और गाजर हैं वो थोड़े से श्रिंक हो गए हैं और इसका मतलब ये हमको जितना चाहिए उतने ये पक गए हैं। अब इसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। यहाँ मैंने हल्दी, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर और आप थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल सकते हैं इसमें। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे जो आलू बॉईल करके रखे थे वो आलू ऐड कर देंगे इसमें हम। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, सौते कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें नमक ऐड करेंगे। अब ये देखेंगे आप, ये हमारा पूरा टेक्सचर बनके तैयार है आ, कटलेट का। इसके साथ ही हम इसमें ब्रेड क्रम्स डाल रहे हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे आप ये देखेंगे कि ये ब्रेड क्रम्स ने पूरा एब्जॉर्व कर लिया है अच्छे से, मतलब जो हमारा पेस्ट है वो बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। इसके बाद हम इसको हाथ में गोल गोल बना के और थोड़ा सा चपटा शेप दे देंगे और इसको एक बार ऐसे प्रेस कर देंगे। ये हम सारे पहले पेड़े जितने हमको बनाने हैं उतने हम ये बना के रख लेंगे और आप ये देखेंगे कि ये बिल्कुल भी फट नहीं रहे हैं, निकल नहीं रहे हैं। मतलब हमारा जो इसमें सब्जियां डली हुई हैं वो बिल्कुल परफेक्ट कुक हुई हैं। अब इसके बाद हम इसको, ये सारे हमने पेड़े तैयार कर लिए। पेड़े तैयार करने के बाद हम इसको स्लरी में डालेंगे जो हमने कॉर्नफ्लोर वाला घोल बना के रखा है वो डालने के बाद इसमें हम जो ब्रेड क्रम्स और टोस्ट वाला जो क्रम्स है उसमें हम अच्छे से इसको दोनों तरफ प्रेस करके बना लेंगे। और साथ में ही हम यहाँ पे ऑयल चढ़ा दिया है हमने और हम इसको डीप फ्राई करने के लिए रखेंगे। आप इसको शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। और ये देखिए, हमको इसको बहुत ज़्यादा तलना नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी सब कुछ रेडी है हमारा। अब यहाँ पे हम प्लेट प्लेटिंग करते हैं। तो ये देखिए, ये इस तरह से आपके पास हरी चटनी हो तो हरी चटनी आप डाल सकते हैं इसमें, उसका बहुत अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आता है, स्पेशली ये वाले कटलेट में। और मैंने यहाँ पे थोड़ा सा सॉस भी ऐड किया है, या आप इसमें खट्टी मीठी चटनी भी यूज़ कर सकते हैं या शेज़वान चटनी भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसके बाद ही इसमें हम यहाँ पे अपने कटलेट रखेंगे। फ्रेंड्स, ये यकीन मानिए, आप एक बार इंडियन कॉफ़ी हाउस का खा के देखिए और आप इस मेथड से एक बार घर में बना के देखिए, आपको इतना अच्छा टेस्ट लगेगा इसका कि आप बार-बार बनाएंगे ये। और ये देखिए, ये हमारे कटलेट बिल्कुल तैयार हैं। और इसमें सबसे स्पेशल चीज़ जो है वो है लच्छे वाली प्याज। इसमें फ्रेंड्स लच्छे वाली जो प्याज है वो इस कटलेट का टेस्ट और कई गुना बढ़ा देती है। और साथ में आपको गर्मा गर्म चाय, कॉफ़ी जिसके साथ भी खाना है उसके साथ आप खाइए। और मेरा चैनल ज़रूर से देखिए, इसको please like, subscribe and share कीजिए एंड बेल आइकन भी ज़रूर से प्रेस कीजिए। Thank you friends, thank you for watching my channel.